हाँ जी बेटा, calculation of Partition values, Quartiles, Deciles and Percentiles. हाँ जी बेटा, देखिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं क्वार्टाइल, डेसाइल और परसेंटाइल होते क्या हैं। हाँ जी बेटा, Quartiles जो, जो होते हैं बेटा, जैसे मीडियन में हमने पढ़ा था, मीडियन जो है फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है। हाँ जी बेटा, मीडियन क्या होती है? Middle most value of the series, या that value which divides the whole series into two equal parts. Quartiles बेटा क्या होते हैं? Those values which divide a frequency distribution और a series into four equal parts. हाँ जी बेटा, Deciles divides into 10 equal parts and Percentiles divides into 100 equal parts. हाँ जी बेटा, देखिए इधर, जैसे मैं बेटा क्वार्टाइल का एग्जांपल ले रहा हूँ। हाँ जी बेटा देखो, चलिए यहाँ बना देता हूँ। जैसे बेटा ये हमारा फ्रीक्वेंसी कर्व है, एक फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन की हेल्प से हमने ये कर्व डिजाइन किया है, और ये बेटा हमारा फर्स्ट क्वार्टाइल, ये हमारा सेकंड क्वार्टाइल और ये बेटा थर्ड क्वार्टाइल। तीन क्वार्टाइल तीन होंगे। हाँ जी बेटा, एक क्यू वन क्वार्टाइल, एक बेटा क्यू टू क्वार्टाइल और एक क्यू थ्री। थ्री Quartiles हैं। हाँ जी बेटा, थ्री Quartiles हैं और ये पूरे फ्रीक्वेंसी कर्व के नीचे का जो एरिया है उसको कितने पार्ट्स में डिवाइड कर रहे हैं? फोर पार्ट्स में। एक पार्ट बेटा ये हो गया फर्स्ट पार्ट, एक ये पार्ट हो गया सेकंड पार्ट, एक ये पार्ट हो गया थर्ड और एक ये बेटा फोर। टोटल बेटा फोर पार्ट्स हैं।
हाँ जी बेटा, और ख़ास बात यह है ये चारों के चारों पार्ट्स इक्वल हैं। इक्वल का मतलब बेटा सभी के नीचे जो एरिया है वो एरिया बिल्कुल इक्वल होगा, यानी कि ये एरिया जो है, हाँ जी बेटा, ये भी 25% है, ये एरिया भी बेटा 25% या वन फोर्थ भी कह सकते हो, वन फोर्थ, और ये एरिया भी बेटा 25% है और ये एरिया भी 25% है। ठीक है, तो Quartiles बेटा हमारे कितने होते हैं? तीन। इसको बेटा बोलते हैं क्यू वन को लोअर क्वार्टाइल, क्यू टू को बेटा बोलते हैं मिडल क्वार्टाइल, और Q three is known as upper quartile. Lower quartile, middle quartile and upper quartile. ऐसे ही बेटा अगर हम चर्चा करें Deciles की, हाँ जी, ऐसे ही बेटा मैं Deciles का अगर बनाऊं तो Deciles को भी बेटा मैं ऐसे रिप्रेजेंट कर सकता हूँ। मान लीजिए ये कोई फ्रीक्वेंसी कर्व है, हाँ जी, Deciles बेटा कितने हैं? Deciles बेटा होते हैं हमारे टेन, और कितने पार्ट्स में Decile सॉरी हमारे होंगे नाइन, और पार्ट्स कितने पार्ट्स में डिवाइड कर रहे हैं? टेन इक्वल पार्ट्स में। हाँ जी बेटा देखिए, जैसे ये है डी वन, ये डी टू, ये बेटा डी थ्री, ये हो गया डी फोर, ये हो गया डी फाइव, हाँ जी बेटा ये फिर ले लो आप डी सिक्स, हाँ जी बेटा फिर ऐसे डी सेवन, हाँ जी बेटा डी एट और डी नाइन। हाँ जी बेटा ये हमारे Deciles हो गए। Deciles बेटा कितने हैं हमारे? <clears throat> नाइन। ये हो गया हमारा डी वन, यहाँ बेटा मैं लिख देता हूँ डी टू, डी थ्री, ये बेटा हो गया डी फोर, हाँ जी बच्चों ये हो गया हमारा डी फाइव, ये हो गया D six, D seven, D eight and D nine.
हाँ जी बेटा, और यहाँ पर आप मुझे एक बात बताओ, जैसे यहाँ क्या था, अगर एरिया हंड्रेड परसेंट था, हंड्रेड परसेंट को कितने पार्ट्स में डिवाइड किया था, फोर, तो कितने कितने परसेंट एरिया कवर कर रहे हैं ईच क्वार्टाइल, ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो यहाँ पे बेटा अगर टोटल एरिया हंड्रेड परसेंट है और हंड्रेड परसेंट को बेटा अगर मैं टेन पार्ट्स में डिवाइड करूँगा तो टेन टेन परसेंट एरिया कवर होगा। तो यहाँ बेटा ये जो एरिया है, हाँ जी बेटा ये टेन परसेंट है, ये भी एरिया बेटा जितने भी हैं ये सारे, ये सभी टेन टेन परसेंट है। हाँ जी बेटा, या इसको बेटा वन बाय टेन भी कह सकते हो, one upon ten. Ten percent का मतलब होता है टेन बाय हंड्रेड, जैसे ट्वेंटी फाइव परसेंट का मतलब है twenty five by hundred, one fourth. Twenty five percent को आप वन फोर्थ भी कह सकते हैं। तो टेन परसेंट को बेटा क्या बोलेंगे, वन ओवर टेन, दसवां हिस्सा। लो बेटा, ठीक है, ये हमारे डिसाइल है। सेम ऐसे ही बेटा परसेंटाइल, परसेंटाइल होते हैं नाइन्टी नाइन, पी वन से लेकर पी नाइन्टी नाइन तक, ठीक है, और हंड्रेड इक्वल पार्ट्स बनेंगे वहाँ। अब सबसे पहले <clears throat> हाँ जी बेटा, मैं बात करूंगा इंडिविजुअल सीरीज में क्वार्टाइल, डेसाइल और परसेंटाइल कैसे निकालते हैं, उसका बेटा वर्किंग रूल लिखेंगे। सबसे पहले आज बेटा जो हम टाइप कर रहे हैं ट्वेंटी एट्थ, वो इंडिविजुअल सीरीज। हाँ जी, हाँ जी बिल्कुल, नमन कह रहे हैं वन परसेंट, परसेंटाइल में वन वन परसेंट आएगा, बिल्कुल सही कह रहे हो। हाँ जी चलिए, तो वर्किंग रूल पहले बेटा लिख लेते हैं। वर्किंग रूल क्या रहेगा, फर्स्ट स्टेप बेटा क्या रहेगा, चाहे आपको क्वार्टाइल निकालना हो, चाहे डेसाइल निकालना हो, चाहे परसेंटाइल निकालना हो, हाँ जी बेटा कुछ भी निकालना हो, सबसे पहले और मीडियन की तरह arrange the values of variable, जिसको हम ऑब्जर्वेशन भी बोल देते हैं, आइदर इन Ascending order और Descending order.
हाँ जी बेटा, सबसे पहला काम आपको वही करना है। सेकंड स्टेप, हाँ जी बेटा, सेकंड स्टेप में बेटा क्या करना है, असेंडिंग और Descending order में अरेंज करने के बाद count the number of observations, number of items कह लीजिए या number of observation, small N. हाँ जी बेटा, ये हमारा सेकंड स्टेप हो गया। थर्ड स्टेप में बेटा क्या करना है, हाँ जी बेटा, थर्ड स्टेप में क्या होगा, थर्ड स्टेप में आपने क्वार्टाइल निकालना है। जैसे तो यहाँ क्वार्टाइल के लिए मैं लिख रहा हूँ क्यू के, क्यू के, के की वैल्यू बेटा वन भी हो सकती है, टू भी हो सकती है, थ्री भी हो सकती है, क्योंकि क्वार्टाइल हमारे तीन होते हैं। तो के की वैल्यू बेटा वन भी होगी, टू भी होगी। अगर सेकंड क्वार्टाइल निकालना तो के की वैल्यू टू पुट कर देंगे, थर्ड निकालना हो तो के की वैल्यू थ्री पुट कर देंगे, और वन निकालना हो तो वन। और फॉर्मूला बेटा ये रहेगा, size of N plus one. Median में बेटा क्या लेते थे, नीचे नीचे लेते थे टू। क्वार्टाइल में बेटा कितने पार्ट्स हैं, फोर। तो नीचे बताओ क्या लेंगे, हाँ जी बेटा नीचे क्या लिखूं, हाँ नीचे फोर, इसमें N plus one by four आएगा। और साथ में एक चीज बेटा और ध्यान रखना है, इंटू के, इंटू के भी लगाना है, के एथ आइटम। डेसाइल में, डेसाइल में बेटा बताओ क्या करेंगे। अच्छा यहाँ पे एक चीज और, के की वैल्यू क्या क्या हो सकती है, के की वैल्यू वन टू थ्री। डेसाइल में, डेसाइल में के की वैल्यू, डेसाइल में बेटा one two three up to nine, decile nine तक होते हैं, वन से नाइन तक कुछ भी हो सकता है। डेसाइल में बेटा क्या लेंगे नीचे इस फॉर्मूले में, एन प्लस वन अपॉन, उत्तम कह रहे हैं के समझाना, के बेटा मैं बताऊंगा अभी, डोंट वरी, अभी जब क्वेश्चन करेंगे तो सारा समझ में आ जाएगा। हाँ जी, size of N plus one by ten into K th item. अभी बेटा सम करेंगे तो सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। हाँ जी चलिए, और परसेंटाइल में पी के, परसेंटाइल में बेटा लिखेंगे पी के। हाँ जी, सीतू कह रहे हैं डिसाइल की वैल्यू टेन, बेटा टेन तो पार्ट्स में डिवाइड करता है, वैसे देखो डिसाइल कहाँ तक है, नाइन तक, टेन इक्वल पार्ट्स हैं और होते कितने हैं, नाइन। क्वार्टाइल कितने, फोर इक्वल पार्ट्स और होते कितने हैं, तीन, Q one Q two Q three, parts four हैं, ठीक है। और परसेंटाइल में, परसेंटाइल में बेटा फॉर्मूला क्या बनेगा बताओ, परसेंटाइल में नीचे क्या लेंगे, N plus one upon hundred हाँ जी बेटा, upon hundred into K th item, very good. और इसमें बेटा के की वैल्यू क्या हो सकती है? के की वैल्यू वन टू थ्री से लेके नाइन्टी नाइन तक। लो बहुत अच्छे। हाँ जी बेटा, अभी आपको हो सकता है कुछ भी समझ में ना आया हो। अब बेटा हम मैं एक एग्जांपल की हेल्प से इसको आपको समझाऊंगा, ठीक है। अपनी तरफ से एक मैं सम ले रहा हूँ, उसके लिए मुझे नेक्स्ट पेज पे मूव करना होगा, तो मैं नेक्स्ट पेज पे मूव कर रहा हूँ। इसका स्क्रीनशॉट किसी को लेना हो तो ले सकते हैं। हाँ जी बेटा, एक सम है, एक्स की बेटा वैल्यूज दे रखी हैं। एक्स का मतलब वेरिएबल, वेरिएबल की वैल्यूज बेटा मैं ले रहा हूँ, सिंपल सिंपल वैल्यूज ले रहा हूँ मैं, three six two eight twelve four and fifteen. हाँ जी बेटा, ये वैल्यूज मैंने ले ली। सपोज कीजिए ये सम आ गया आपके पेपर में और ये कह दिया फाइंड, हाँ जी बेटा फाइंड क्यू थ्री, एक क्यू थ्री निकालना है और एक बेटा निकालना है डी सिक्स, ये दोनों कैलकुलेट करके दिखाने हैं, Q three and D six. तो कैसे कैलकुलेट करेंगे देखिएगा। हाँ जी बेटा, सबसे पहला काम बच्चों क्या करना है, एक्स की जितनी भी वैल्यूज हैं उनको किस में अरेंज करेंगे, Ascending order में। हाँ, Ascending order में बेटा सबसे पहले सबसे छोटी वैल्यू, डिसेंडिंग में भी कर सकते हैं, टू थ्री फोर, फिर आ जाएगा सिक्स एट ट्वेल्व और फिफ्टीन। हाँ जी बेटा, Ascending order का मतलब इंक्रीजिंग ऑर्डर में सबसे पहले सबसे छोटी वैल्यू, फिर उससे बड़ी, फिर उससे बड़ी, ऐसे। तो टोटल बेटा वैल्यूज कितनी हो गई, ये फर्स्ट स्टेप हो गया हमारा। सेकंड स्टेप क्या था, अरेंज द, हाँ जी बेटा Ascending order में अरेंज करने के बाद सेकंड स्टेप एन की वैल्यू सेवन, वेरी गुड। अब आ जाओ थर्ड स्टेप पे। हाँ जी बेटा, थर्ड स्टेप में क्या है, फॉर्मूला लिखो क्यू के, क्यू के बेटा लिखोगे और फॉर्मूला ये था size of N plus one upon four, bracket लगाओ और ब्रैकेट के बाहर के और लिखना है और टी एच के एथ आइटम। हाँ जी बेटा, अब देखो इसमें वैल्यूज पुट कर रहा हूँ मैं। हाँ जी बेटा, साइज ऑफ एन की वैल्यू बेटा कितनी है सेवन, और के की वैल्यू बेटा क्या पुट करें, दो वैल्यूज पुट करनी है इसमें। के की वैल्यू तो क्या पुट करोगे थ्री, क्योंकि हमें क्यू थ्री निकालना है, तो के की वैल्यू बेटा क्या पुट कर दूं यहाँ, बताओ। के की वैल्यू पुट कर देते हैं थ्री। लो जी लिख दूं बेटा, यहाँ मैं के की वैल्यू तो ले रहा हूँ थ्री और एन की वैल्यू सेवन। हाँ जी बेटा करो जी पुट इसमें। हाँ जी बेटा क्या बनेगा, साइज ऑफ यहाँ लिखो क्यू थ्री और यहाँ size of N seven plus one by four into K की वैल्यू थ्री। हाँ जी बेटा वेरी गुड। तो ये बेटा कितना बनेगा, size of seven plus one बेटा कितना हो गया एट, एट बाय फोर बेटा two, two into three six item, size of six item आ गया। सिक्स बेटा कैसे आया दोबारा से देख लो, seven plus one eight, eight को फोर से डिवाइड करो टू, और टू को थ्री से मल्टीप्लाई, तो सिक्स आइटम बेटा देखते हैं, सिक्स आइटम का साइज देखो Ascending order में अरेंज करके ये सीरीज आई थी। इसमें सिक्स आइटम देखो, ये फर्स्ट आइटम है, ये सेकंड आइटम है, ये थर्ड है, ये फोर्थ, ये बेटा फिफ्थ, तो six item twelve, twelve is the answer. Median नहीं है बेटा ये, this is the quartile. Rahul लिख रहे हैं is median, नहीं मीडियन नहीं है, Q three third quartile, upper quartile. चलिए हाँ जी बेटा अब देखो, अब मैं निकाल रहा हूँ बेटा डी सिक्स। हाँ जी डी सिक्स कैसे निकालेंगे, एक तो मुझे क्यू थ्री निकालना था, एक बेटा डी सिक्स। डी सिक्स के लिए फर्स्ट और सेकंड स्टेप तो बेटा एज it is रहेगा, आपको सिर्फ फॉर्मूला चेंज करना है। साइज ऑफ, अब बताओ फॉर्मूला क्या लिखूं, N plus one upon ten, और यहाँ बेटा कितना आएगा into six, into six, K, K की वैल्यू सिक्स पुट करेंगे क्योंकि हम डी सिक्स निकाल रहे हैं। हाँ जी बेटा तो मैंने के की वैल्यू सिक्स ले ली, सीधा ही मैंने डी के, डी के नहीं लिखा, मैंने सीधा ही डी सिक्स लिख दिया। आप ऐसा भी कर सकते हैं, पहले फॉर्मूला लिख लो फिर के की वैल्यू सिक्स पुट कर देना। हाँ जी बेटा अब क्या करना है, size of N plus one, N बेटा है seven, seven plus one by ten into six item. हाँ जी बेटा जरा मुझे बताओ ये कितना आएगा, सेवन प्लस वन हो गया eight, eight into forty eight by ten, four point eight.
हाँ जी बेटा, 4.8 आ गया बेटा। अब सुनना, अब यहाँ पे ध्यान से समझना, यहाँ पे बेटा थोड़ा सा फोकस करना कैसे मैं इसको करूँगा। 4.8 आइटम का साइज है तो आंसर कैसे निकलेगा, इसको बेटा ऐसे करना है, ध्यान से सुनो। पहले एक बात बताओ मेरे को, 4.8 कौन कौन सी आइटम के बीच में आता है, कौन कौन से नंबर के बीच में आता है? हाँ जी बेटा, 4.8 जो है वो 4 और 5 के बीच में आता है। 4.8 किसके बीच में लाई करेगा? 4 और 5 के बीच में। हाँ जी बेटा, इसको ऐसे करना है, देखो। हाँ जी बेटा, इसको करने का तरीका ये है, पहले फोर्थ आइटम, इधर देखिए फोर्थ आइटम ऐसे लिखोगे, प्लस प्लस, फिर बेटा लिखना है 0.8, ध्यान से देखते जाना। पहले ऐसे लिखना है फोर्थ आइटम प्लस 0.8 और फिर बेटा ब्रैकेट लगाओगे और ब्रैकेट में लिखना फिफ्थ माइनस फोर्थ, यहाँ लिखोगे फिफ्थ माइनस फोर्थ, ऐसे लिखना है। दोबारा से देखो 4.8 है तो fourth item plus 0.8 fifth minus fourth, मान लेते हैं 4.9 होता तो fourth item plus 0.9 fifth minus fourth. हाँ जी ध्यान से सुनो, अगर 4.2 होता तो fourth item plus 0.2 fifth minus fourth, इन दोनों का डिफरेंस लेना है हमेशा, फिफ्थ माइनस फोर्थ। हाँ जी अब देखो इधर देखो बेटा, फोर्थ आइटम, फोर्थ आइटम ऊपर देखो कौन सी है, फोर्थ आइटम है 6। हाँ जी, हाँ जी बेटा इधर देखो सिक्स प्लस 0.8 और fifth minus fourth, fifth item ये रही 8 माइनस 6। हाँ जी बेटा ये हो जाएगा 6 प्लस 8 माइनस 6 बेटा कितना हो गया, 8 माइनस 6 हो गया 2, 2 इंटू 0.8 1.6, तो 7.6 बेटा आंसर आ जाएगा। आंसर हमारा 7.6 आएगा। ठीक है, अभी मैं और ले रहा हूँ सम, अभी आपको समझाते हैं। और हाँ जी बेटा, सपोज करो इसी सम में, हाँ जी बेटा इसी सम में मुझे एक और कैलकुलेट करना है डी थ्री। हाँ जी बेटा देखिए इधर, इसी सब में बच्चों, या ये ले लो, चलो मुझे निकालना है पी सिक्सटी, पी सिक्सटी निकालना है। हाँ जी बेटा, पी सिक्सटी कैसे निकालूंगा मैं? पी सिक्सटी निकालने के लिए पहले बेटा फॉर्मूला अप्लाई करो, size of N plus one upon hundred into K, K की वैल्यू बेटा है सिक्सटी आइटम, ठीक है। ये फॉर्मूला नीचे हंड्रेड क्यों लिया? क्योंकि ये परसेंटाइल है, परसेंटाइल हंड्रेड पार्ट्स में डिवाइड, और इंटू सिक्सटी क्यों लिया? क्योंकि पी सिक्सटी के की वैल्यू सिक्सटी है। यहाँ बेटा वैल्यू पुट करो, एन, एन की वैल्यू कितनी है? एन है बेटा seven, seven plus one upon hundred और इंटू सिक्सटी, तो ये बेटा बनेगा size of seven plus one eight, eight into sixty. Increasing और डिक्रीजिंग से बेटा सेम आंसर आएगा, चाहे इंक्रीजिंग से करो चाहे डिक्रीजिंग से करो same answer. Seven plus one eight into sixty, forty, four eighty divided by hundred, ये भी बाई चांस बेटा वही आ रहा है, फोर पॉइंट एट ही आ रहा है। Seven plus one eight, eight into six, हाँ फोर पॉइंट एट। तो कैलकुलेशन वही की आंसर भी सेम आएगा, बाई चांस इसका आंसर भी वही आ जाएगा, फोर पॉइंट एट आया। हाँ जी बेटा, तो इसका आंसर भी सेवन पॉइंट सिक्स ही आएगा, क्योंकि यहाँ पे भी देखो फोर पॉइंट एट आया था, तो सॉल्व करने का तरीका वही रहेगा। अच्छा, आप सभी बच्चे एक काम करो, आप मेरे को निकाल के दिखाओ डी थ्री। हाँ जी बेटा, डी थ्री, वेट कर रहा हूँ मैं। हाँ जी बेटा, सभी बच्चे पी सेवेंटी थ्री निकालेंगे और फटाफट से बेटा चैट बॉक्स में अपना आंसर लिख दो।
हाँ जी बेटा देखो <clears throat> पी सेवेंटी थ्री कैसे निकालेंगे? पी सेवेंटी थ्री के लिए बेटा फॉर्मूला क्या अप्लाई होगा? Size of N plus one upon hundred into seventy three item. हाँ जी बेटा देखो <clears throat> तो यहाँ पे आप क्या करोगे, साइज ऑफ एन की वैल्यू बेटा seven, seven plus one eight, eight into seventy three by hundred. हाँ जी बेटा जरा अब ये बताना कितना आएगा, eight into seventy three upon hundred. बताओ बेटा इसको कैलकुलेट करके कितना आएगा, five eighty four by hundred, five point eight four. हाँ जी बेटा ये आ गया साइज ऑफ फाइव पॉइंट एट फोर। अब जरा एक बात बताओ मुझे, फाइव पॉइंट एट फोर जो है वो किसके बीच में लाई करता है? फाइव और सिक्स के बीच में लाई करेगा। तो इसको बेटा ऐसे करेंगे, देखो fifth item plus zero point eight four और यहाँ बेटा ब्रैकेट में लिखेंगे सिक्स्थ माइनस फिफ्थ। हाँ जी बेटा फिफ्थ आइटम बेटा कितनी है, फिफ्थ आइटम ऊपर से देख लेते हैं हम। ये बेटा फिफ्थ आइटम है एट और सिक्स्थ आइटम ट्वेल्व। तो बेटा यहाँ लिखो एट प्लस और सिक्स्थ ट्वेल्व माइनस एट। हाँ जी बेटा ये बनेगा eight plus zero point eight four multiplied by four. हाँ जी बेटा तो ये बेटा आंसर आ जाएगा टेन पॉइंट फाइव सिक्स। ये बेटा हमारा फाइनल आंसर होगा।